ओम सिरी गने सायनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 अगस्त बुद्धवार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा जरूरी काम बनने से आज आपको लाबदायक अवसरों की प्राप्ति होगी रुकावधन आज आपको वापस मिल सकता है अच्छी खबर मिलने के भी आज आपके लिए अने को योग बन रहे हैं उच्छ पदा दिकारी और बुजोर्ग वर्ग की किर्पा द्रश्टी आपके उपर रहेगी सबी काम सरलता से संपन होते हुए आज आपको प्रातीत होंगे साथिसाथ आज आप अपनी कार्रे कुसलता के दम पर कई महत्मपूर कार्रे बहतरिन तरीके से पूर्ण करेंगे जिससे आपको काफी राहत महसूस होगी किसी नजदी की रिष्टेदार का घर में आगमन और हास परियास में समय व्यतित होना घर के माहुल को काफी खुसनुमा बना कर रखेगा अपने परिवार में ववस्ता बनाए रखने के लिए जो नियम और काइदे बनाए हैं वो व अगर चित रह पाएंगे आज रोजमरा की जिंदिगी से कुछ हटकर नया करने की सोचें इससे आपकी मानसिक और साररिक ठकान दूर होगी और एक नई उरजा का प्रभाव अपने अंदर आप महसूस करेंगे फाइनेंस से संबंदित महत्वपून निर्ने लेने के लिए आज के दिन आपके लिए बहुती उत्तम हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए कुछ शकार अत्मक उपलब्दियां लेकर आ सकता है अपने महत्वपून कारर को निबटाने में अपनी आज आप पूरी उरजा लगें आपके प्रियास अवस्थ से ही सफल होंगे धर्म कर्म के प्रती अस्ता रहेगी दिल की अपेक्षा दिमाग से आज आप निर्ने ले भावुकता में आकर आपके निर्ने गलत हो सकते हैं शेयर मार्केट और रिस्क संबंदित कारों में आपके लिए लाबदाइक प बहुती प्रसंद रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों परिवारिक इस्तितियां आज तनाव पूर्ण हो सकती हैं परिवार में एक दूसरे के साथ ताल मेल का आभाव हो सकता है अनावशक बातों को लेकर विवाद उ तरह के मन में भ्रहम उत्पन होने से एक दूसरे के साथ कहा सुनी हो सकती हैं साथ बच्चों की किसी नकार अतमक गतिविदी के कारण आप में तनाव और क्रोध जैसी भावना उत्पन हो सकती हैं परंतु उनकी गलतियों को दोस्ताना पूर्ण तरीके से ठीक करने की आप क सबी पहलू पर अच्छे से विचार अवस्य कर लें आपकी भावुकता और उदारता का लोग आपका फायदा उठा सकते हैं दोस्तों के साथ अधिक मेल मिलाप भी सिर्फ समय की बरवादी ही कराएगा दोस्तों ध्यान रहे कि किसी भी निर्णे को लेने में बहुत अधिक समय लगाना हाथ में आई हुई उपलब्दियों को दूर कर सकता है अपनी वानी और जिद्धी स्वभाव को नियंत रुत रखे मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फेहमी आज उत्पन हो सकती है आपके प्रतिदोंदी आपके बारे में आज कुछ अपवा फैलाने की कोश सिस कर सकते हैं जिसकी वज़े से पडोसियों दोस्तों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं किसी भी परिस्तितियों को सामति पूर्ण तरीके से समझाएं गुस्चा करना समस्याओं को और बढ़ाएगा इसलिए अपने गुस्चे पर थोड़ा सेयम रखें साथ ही साथ दोस् कोई भी कार्य करने से पहले उस पर गंभीरता से सोच विचार करना अती आवशक है कोई बाहरी वेक्ती जलन की भावना से आपके उपर बदनामी या आरोप की इस्तिती उत्पन कर सकता है शाफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो आज के दिन आपका जीवन साती आपको हर काम में आपकी मदद देगा और आपकी हर बात को सुनेगा जिससे आपके रिष्टे में शकारतमक बदलाग आएंगी आपके प्रेम जीवन में चली आ रही समस्याएं खुद पे खुद अज समाप्त हो जाएंगी जह दोस्तो जीवन साती का सकारतमक सयोग आपको आत्म बल और आत्म विश्वास प्रदान करेगा आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी बच्चों की किरिकारी संबंदित कोई सूचना मिलने से प्रसनता पूर्ण घर में वाता वरन रहेगा प्रेम संबंदों में भी और अधिक गंभीर ताएगी वैवाई की संबंद ठीक रहेगे परिवारिक माहुल खुसनमा रहेगा किसी पुराने मित्र से मिलने से भी सुख़द यादें ताज आँगी दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवस्चे ही लाव उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेच छित्र में आपकी निगरानी अती आवश्चक है क्योंकि थोड़ी सी भी लापरवाई से महत्पपून ओर्डर आपके हाथ से निकल सकते हैं नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी धहरे बनाकर रखना आवश्चक है क्योंकि उनके ओपर काम का अधिक बोज रहेगा कारेच छित्र में कुछ नीतियों में परिवर्तन लाने की आपको आवश्चकता है शहयोगियों और कर्मचारियों की गतिविदियों को नजर अंदाज ना करें आपके पीट पीछे आपको कोई नुक्सान पहुंचाने की कोशिस कर सकता है साजेदारी के व्यवसाय में पार दर्सिता रखना आपके लिए अतियावशक है किसी भी प्रकार के एनेतिक कारे को करने से बचें क्योंकि इसका दुस्ष प्रभाब आपके मान सम्मान पर पढ़ सकता है साथ साथ किसी अजनवी के साथ कोई भी डील फाइनल आप ना करें तो आपके लिए बहतर रहेगा दोस्तो साथ साथ कारे छेत्र में चली आ रही किसी भी प्रकार के दिक्कत को भी सांती पूर तरीके से सुल्जानी की आपको आवशकता है क्योंकि गुस्से और आवेस में आने से परिस्टितियां और बिगड सकती है अधिकारियों से भी बात चीत करते समय मानसिक इस्तिती सामान्य बना कर रखें दोस्तो साथ साथ आज का दिन मारकेटिंग सम्मदित कार रहें और बाहरी गति विदियों में व्यतित होगा नोकरी पेसा व्यक्तियों को भी अपना टारगेट पूरा होने से प्रमोशन मिल सकता है जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको एशिडिटी और गैस की समस्या उत्पन हो सकती है ऐसे में अपने खानपान में आपको शैयम बना कर रखने की आवश्चकता है दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक नारियल ले या दोस्तो इसके बाद आप इस एक नारियल को कुछ दक्षणा के साथ मंदिर में जाकर भगवान श्री गनेश जी को अरपित करें और विग्न हर्ता गनेश श्रोत का पाठ करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल ले ही हैं समस्त परिशाने कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फुलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें बहुत यासानी से बंते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जीक का अशिरबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश्री गनेश अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद